नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Malti Sharma पर। दोस्तों, बच्चों, आज हम बात करेंगे नींद ना आने के बारे में। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनको रात भर नींद नहीं आती, वो रात को इधर से उधर करवटें बदलते रहते हैं, लेकिन उनको नींद नहीं आती। ऐसे में आज मैं आपको दो सरल से नुस्खे बताने जा रही हूँ, जिसको करके आपको कुछ ही दिनों में नींद आने लगेगी। पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और साथ में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों, बच्चों, आपको दो चीज़ें लेनी है। नंबर एक, खसखस, जिसे पोस्त दाना भी कहते हैं, और दूसरा खरबूजे के बीज, जिन्हें मगज़ कहा जाता है। इन दोनों चीज़ों को अलग-अलग थोड़ा घी डालकर रोस्ट कर लें। रोस्ट करने के बाद थोड़ा ठंडा जब हो जाए तो दोनों चीज़ों को अलग-अलग पीस कर पाउडर बना लें। फिर पाउडर बनाने के बाद दोनों को मिलाकर किसी एयर टाइट डिब्बे में रख लें। इस पाउडर को आप रोज़ाना सोने के समय एक गिलास दूध के साथ एक चम्मच लेना शुरू कर दें। कुछ ही दिनों में आपको अच्छी नींद आने लगेगी। आप बहुत सी बीमारियों से बच जाएंगे। नंबर दो, लाल चंदन का पाउडर ले लें। एक चम्मच पाउडर में थोड़ा सा पानी मिलाकर पेस्ट तैयार कर लें। रात को सोने के समय उस पेस्ट को अपने माथे पर लगाकर सो जाएं। थोड़ी देर में ही नींद आ जाएगी। अगर आप इन दोनों नुस्खों को अपनाते हो और रोज़ाना ऐसा करते हो तो कुछ ही दिनों में आपको नी, आपकी नींद ना आने की समस्या दूर हो जाएगी। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ एक अच्छी बात के साथ। Thank you.